हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IREDA के बारे में। आज भी गिरावट आई है, साढ़े तीन परसेंट गिरा है ये, और एक महीने में अगर आप देखो तो लगातार ये गिरता हुआ नजर आया। तीस परसेंट की गिरावट हम यहाँ पर देख चुके हैं। देखो यहाँ पर ना पहले एक तरफा गिरावट आई और बीच में दो तीन दिन इसने अटेम्प्ट करा लेकिन वापस गिरा, बीच में एक दिन अटेम्प्ट करा वापस गिरा, फिर एक दिन तेजी दिखाने की कोशिश करी फिर गिरा, फिर दो दिन भागा, लेकिन दो दिन लगातार अब ये गिर भी रहा है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो ये वो टाइम था जहाँ पर मैंने हर बार कहा था कि मौके नहीं बन रहे हैं, अगर खरीदारी के मौके हैं वो एक सौ बीस रुपये के आसपास शायद बन सकते हैं, तो उस लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए। हालांकि जब ये आपको सस्ता मिल रहा था तब कई सारे मेरे वीडियोस भी थे कि डेफिनेटली तेज़ी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जैसे ही ये एक सौ साठ, एक सौ, एक सौ सत्तर के ऊपर गया था तभी मैंने कहा था कि मत पैसा लगाना, डेफिनेटली जब गु-, जब ये गिरेगा तो कहीं पे रुकने वाला नहीं है। और बात करेंगे उसके बारे में भी, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो, तो देखिए IREDA को लेकर देखा जाए तो अभी एक सौ पचास रुपये से नीचे ये शेयर जा चुका है। और कमेंट्री अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एनालिस्ट का जो आउटलुक है, क्या टारगेट्स है, क्या रजिस्टेंस है, वो अगर हम यहाँ पर देखें तो देखिए IREDA को लेकर अगर आप देखो तो एक बड़ी गिरावट इसने दिखाई ज़रूर है। दो सौ पंद्रह रुपये का हाई इसने बनाया था इंट्राडे में, उसके बाद लगातार ये गिर ही रहा है। जिगर एस पटेल जो कि सीनियर मैनेजर है टेक्निकल रिसर्च आनंद राठी के, उनका ये कहना है कि stock in a trade range of rupees one hundred thirty five to one eighty rupees, पिछले लंबे समय से इसी के आसपास है, और जो, जो सपोर्ट है वो एक सौ चालीस रुपये के आसपास है और जो यहाँ पर रेजिस्टेंस है वो एक सौ साठ रुपये के आसपास का है। अगर यहाँ पर एक सौ साठ रुपये का लेवल तोड़ दिया इसने तो तो एक सौ पचहत्तर तक की भी लेवल देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखो तो राहुल घोष है जो कि सीईओ है, और उनका ये कहना है यहाँ पर कि स्टॉक ने दो सौ पंद्रह रुपये का लेवल यहाँ पर दिखाया ज़रूर है, लेकिन, लेकिन यहाँ पर जो लास्ट लेवल था वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर का वो भी यहाँ पर तोड़ चुका है ये। और looking at a price action we should wait and one can look for aggressive long only at rupees one hundred twenty seven twenty eight rupees. और जो स्टॉप लॉस है वो एक सौ तेरह रुपये का लगाना चाहिए। अगर ये इस लेवल के आसपास आता है तो आप लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं एक सौ तेरह रुपये के स्टॉप लॉस के साथ। दूसरी तरफ अभिजीत जो कि टिप्स टू ट्रेड्स के हैं, उनका भी ये कहना है कि यहाँ पर daily chart with strong resistance यहाँ पर वन सिक्सटी फोर रुपीज़ का है। और अगर आप देखो यहाँ पर कि अगर एक सौ चालीस रुपये का लेवल तोड़ देगा तो एक सौ चौबीस रुपये तक के भी टारगेट नियर टर्म में आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, ये इनका कहना है। और देखा जाए तो मैं मान के चल रहा हूँ कि हाँ थोड़े बहुत अभी भी करेक्शन यहाँ पर आएंगे, एक दो दिन की तेज़ी पर मैं भरोसा नहीं करूँगा जब तक एक सपोर्ट नहीं बनता, बेस नहीं बनता तब तक। इसके अलावा एक और चीज़ अगर आप यहाँ पर देखो IREDA को लेकर, तो भाई साहब लॉक इन पीरियड्स भी कुछ एंड हो रहे हैं और जिसको लेकर थोड़े बहुत ट्रिगर्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं।
IREDA की अगर हम बात करें तो 147 करोड़ शेयर जो है वो एलिजिबल होंगे ट्रेड करने के लिए इन मई मंथ, जिसके लॉक इन और कई सारी और कंपनीज भी है जिनके लॉक इन एंड हो रहे हैं, लॉक इन पीरियड्स होता है वो एंड हो रहे हैं। IREDA को लेकर अगर हम बात करें इसी को लेकर, तो यहाँ पर according to the note from Nuvama alternative and quantitative research, IREDA will see over 147.80 crore shares और कह सकते हो कि 55% of its outstanding equity become eligible for trading when its 5 and 6 month lock in period ends, जो भैया एंड होने वाला है। अगेन यहाँ पर ये क्लैरिफाई कर दूं कि share holder lock in ending does not necessary mean the share will be sold in the market, it just become eligible to trade. ठीक है, ऐसा नहीं किसी बेचने के लिए आएंगे, ट्रेड के लिए है। कई सारी कंपनीज के हैं, जैसे कि शामी होटल से अगर हम बात करें तो लॉक इन पीरियड का जो 7 मार्च को है और 56 लाख शेयर्स है, 3% कह लो आउटस्टैंडिंग। यहाँ पर एक है आर आर काबेल का भी है जो 21 मार्च को यहाँ पर है और 7.1 करोड़ शेयर है, 63% है ये आर आर काबेल का। उसी तरीके से अगर हम यहाँ पर देखें तो एक और भी है, सिग्नेचर ग्लोबल है, जे एस डब्ल्यू इंफ्रा है, 10.3 करोड़ शेयर्स यहाँ पर है। और इसी तर्ज पर अगर आप देखो तो IREDA का जो लॉक इन पीरियड एंड है वो 30 मई को होने वाला है, अभी टाइम है, लेकिन 147.80 करोड़ शेयर्स, भाई साहब बहुत बड़ा नंबर है ये, बहुत बड़ा नंबर है। तो जाहिर सी बात है जब इतनी बड़ी क्वांटिटी जब ट्रेड के लिए आती है तब थोड़ी बहुत जो चिंताएं हैं वो तो आनी लाजमी है। टाटा टेक का भी है 27 मई को, इसका तकरीबन 26 करोड़ के आसपास का है। तो ये देखो, ये लॉक इन पीरियड के बारे में पता होना ज़रूरी है क्योंकि जनरली ऐसा होता है तो वह एक बड़ी क्वांटिटी ट्रेड के लिए आती है और कहीं ना कहीं वो बाजार पर असर डालती है। यहाँ पर IREDA को लेकर देखें तो वॉल्यूम इसके 2 करोड़ से भी ज़्यादा के देखने को मिले, इतने ही नहीं कंपनी में according to money control user 71% लोग कह रहे खरीदारी करो, 29% लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ। और तो और कंपनी के अगर आप डिविडेंड की बात करो तो जाहिर सी बात है अभी हाल फिलहाल की लिस्टिंग है तो डिविडेंड तो पे नहीं करा, लेकिन डेफिनेटली साल के एंड में पे करेगा ज़रूर, और ये उतना ही पे करेगा डिविडेंड जितना I R F C कर रहा है, ठीक है, उसी के आसपास का ही करेगा। जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो अभी भी सस्ता तो नहीं है, 36 का पी है इसका, सेक्टर पी 20 का है। कोई भी खरीदारी की बात नहीं कर रहा अभी तो मैं भी नहीं करूंगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर जैसा कि मैं पहले ही बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा कि मुझे 120 रुपये का लेवल अच्छा लगता है यहाँ पर। अगर वहाँ पर जाता है और जाने के बाद अगर बेस बनाता है, सपोर्ट बनाता है, तब लॉन्ग टर्म के लिए आप उसको कंसिडर कर सकते हो। अगर आप इनके फिनेंशियल देखोगे इस कंपनी के तो डेफिनेटली अच्छे हैं, लास्ट क्वार्टर के नंबर्स काफ़ी अच्छे थे इनके, प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा था, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि वैल्यूएशन महंगे हैं। अभी नवंबर में ही इसका आईपीओ आया था, बत्तीस रुपये का आईपीओ प्राइस था, लिस्ट हुआ पचास रुपये पर, अच्छा खासा ये सब्सक्राइब हुआ था और एंड ऑफ द डे साठ पे क्लोज हुआ, अगले दिन पैंसठ पे गया, फिर चार पाँच दिन पैंसठ रुपये के आसपास ही रहा, फिर वापस से ऐसा घूमना शुरू हुआ कि ये सीधा चला गया सौ रुपये, एक सौ बीस, एक सौ बीस पे गया ये, तो ये हुआ था। फिर दोबारा तेज़ी दिखाई, दो सौ रुपये से ऊपर गया और जब ये 150, 170 के ऊपर गया था तभी मैंने कहा था कि यहाँ पर खरीदारी करने का कोई पॉइंट नहीं बनता है, क्योंकि जब गिरावट आएगी तो वो सिर्फ बीस परसेंट पर रुकने वाली गिरावट नहीं होगी। और अभी ऑलरेडी ये बीस परसेंट तो गिर ही चुका है, लेकिन अब की जो गिरावट है, और हालांकि उसे उससे ज़्यादा का ही गिरा है, बत्तीस परसेंट गिर चुका है ये, लेकिन जब जाहिर सी बात है बत्तीस से इसने दो सौ का मूव दिखाया है तो भाई साहब ये बीस मतलब तीस बत्तीस परसेंट से भी रुकने वाला नहीं है। मुझे लगता है कि एटलीस्ट यहाँ पर चालीस पैंतालीस परसेंट के डिक्लाइन एक्सपेक्टेड रहेंगे। अगर आप इनके शेयर होल्डिंग की तरफ चलोगे तो जो प्रमोटर है उनकी होल्डिंग पचहत्तर परसेंट की है, अभी भी उतनी ही है, है, लेकिन ये नवंबर क्वार्टर का है और तब से लेकर अब तक बहुत सारा चेंज आया है। जो इंस्टीट्यूशंस अच्छी क्वांटिटी में थे उन्होंने बिकवाली करी है लेटेस्ट अभी हाल फिलहाल की जो पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग। जो रिटेल और अदर की तकरीबन साढ़े बारह परसेंट की होल्डिंग थी, अब वो उन्नीस परसेंट की हो चुकी है ऑलमोस्ट। तो देखा जाए तो बिकवाली हुई है बड़े इंस्टीट्यूशंस की तरफ से, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो, डोमेस्टिक हो या फिर एफ हो। तो ये एक प्रॉब्लम यहाँ पर ज़रूर है, जब तक उनकी एंट्री दोबारा से नहीं होती है मेरे हिसाब से थोड़ी बहुत प्रॉब्लम यहाँ पर रहेगी। IREDA को मैं पहले भी देखो, जब ये तेज़ी आई थी ना, अभी कुछ दिन पहले जब ये तेज़ी आ रही थी ना दो दिन की, तभी मैंने वीडियो बनाया था, कहा था कि मैं इसके ऊपर भरोसा नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले भी इसने अटेम्प्ट करा था लेकिन वापस से गिरा था। तो मैं दो दिन की तेज़ी पे भरोसा नहीं कर रहा हूँ और उसके बाद गिरावट देखने को मिली और अभी भी मुझे लगता है कि एक सौ बीस रुपये तक के लेवल आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अगेन मैं इतना ही कहूँगा कि जिनको खरीदारी करनी है उसको लेकर ये है, जिनके पास ऑलरेडी है और बड़े लॉस में है वो चाहे तो होल्ड कर सकते हैं, यहाँ पर पैनिक में आकर बेचने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर ज़रूर कहूँगा कि लॉन्ग टर्म का आपको जो है वो यहाँ पर नज़रिया आपको रखना चाहिए, किसी भी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स भी खरीद कर नहीं बैठ जाने चाहिए, ठीक है। तो ये तो बात हुई IREDA की। अगर और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। कंपनी के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। और अगेन लास्ट में कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, अगर आप खरीदारी या फिर बिकवाली कर रहे हो तो उसका डिसीजन आप ही का होना चाहिए। Thank you.